कपूर्थला रोड पर बने स्पोर्ट्स एंड सर्जिकल कॉंप्लेक्स में फायर स्टेशन ना लगाने का खामयाजा एक उद्योग पती को अपनी फैक्ट्री में लगी आग से भुक्तना पड़ा कपूर्थला रोड तूटी होने के कारण दमकलवी भाग की गाड़ी भी 45 मिनट देरी से पहुंची तब तक स्पोर्ट्स फैक्ट्री जल कर राख हो चुकी थी आपको बता दें किस फैक्ट्री में आग शौर्ट सर्कुट होने से लगी फैक्ट्री के मालिक सैबिश औब केरी से पहुंची जिस कारण फैक्ट्री में बड़ा सारा समान जल कर राख हो गया कि अच्ट्री का नाम कैम्यू स्पोर्ट्स अजन्सिल है मैं तो अफिस में बैठा गुआ था उस पता नहीं लगा है एक तम शोर मच गया वार एकटम तो फिंस गएरा और दूहां बहुत जादा आ गया शोर मच गया तो तब पता लगा कि बहुत जादा फैर हो गई है अगर हमने कोशिश की बहुत परपानी और नहीं था एकदम लाइट और भी बंद हो इसारी तो उसके बाद फटापट फायर ब्रिगेड को फोन किया तो उसके बाद देका फिला लगबग एक हंटे के बाद फायर ब्रिगेड तो कि अगर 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 जाएगी यह अगर यहां का स्पोर्ट शर्टिकल कंप्लेक्ट अपर रही है और आज जो यह हुआ है एसी कठना हो जाएगी यह अशा उमीद तो नहीं करते पर इसका बचाओ का हमने पूरे रास्ते रूनने की कोचिश की फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियं आई कोई शक नहीं है इन्होंने इमीजेट एक्षन लिया गाड़ियं बही दी बार-बार मेंको फोन आ रहा था इ स्ट्री सफूर्स अशा थाइ लगाड़ियं आप इस तरह दो खोई अवना काते हैं यह वो फूर्थ नहीं रोड़ जरते आढ़ बनरए कारके निए जड़ा निए जड़ा बनरी निए जड़ा फेर लाग्ति ना रोड़ा बिल तो फेर स्ट्र अवना काते हैं आज अनुल पाणी भी पाणी भी पिर गया तो पाणी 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 पार के ना लाज गया तो छेवेड़ना आजिते हो